नमस्कार इससाटर लाइब में आपके स्वागत है, आपके साथ में मैं हो नामिका यह जो खबर है, वो भोजपुरी के सुपरस्टार पवन सिंग से जुड़ेवी है जी हाँ पवन सिंग भोजपुरी के सुपरस्टार है और इनकी फिल्में जितनी जादा हिट रहती है उससे ही जादा इनकी जो मैरेड लाइफ है वो भी चर्चित रहती है जी हाँ हमेशा ही इनकी मैरेड लाइफ को लेकर के विवादों का जो सिल्सला है वो सामने आता रहा है पावन सिंग अपनी पहली पतनी के सुसाइट के बाद दूसरी शादी जोती सिंग से किये же जो खबरे आई थी पवन सिंग की पहली पतनी के बारे में वो ये खबरे थी कि पवन सिंग की पहली पतनी ने सुसाइट इसलिए कर लिया क्योंकि पवन सिंग अपने काम में काफी जादा व्यस्त रहते थे और बिलकुल भी समय अपनी पतनी को नहीं दे पाते थे जिसके कार थी इसको कोट तक पहुँचना पड़ा तलाक केस के लिए जी हां दोनों ने तलाक केस फाइल की पवन सिंग ने तलाक के लिए आरा के फैमिली कोट में अरजी लगाए थी 26 माई 2022 को पवन और उनकी पतनी जोती सिंग दोनों कोट पहुँचे थे इसके पहले हलाकि 28 अप्रिल को भी सुनवाई होनी थी लेकिन उस वक्त शूटिंग में वेस्ट होने के कारण पवन सिंग कोट नहीं पहुचे थे जिसके बाद थी 26 माई की और इस दिन दोनों कोट पहुचे थे और इस वक्त में जो सामने आई थी खबरे उसके अनुसार दोनों को थोड़ा वक्त मिला था कि अगर दोनों के बीच में आपसी सुलह हो जाती है तो फिर तलाक की नौबत नहीं आएगी लेकिन पवन सिंग जो हैं वो तल आरोप लगाए हैं जोति सिंग ने कहा कि पवन सिंग से जब से उनकी शादी होई है उसके कुछ दिन बात से ही वो उनके साथ में मारपीट करते हैं गाली कलोच करते हैं और काफी जादा प्रतारित करते हैं इतने पर ही जोती नहीं रुकी बलकि उन्होंने ये भी कहा कि द पतनी पवन सिंग की थी नीलब उन्होंने सुसाइट किया था क्योंकि एक खबर जो आई थी क्योंकि पवन सिंग जो है वो बिल्कुल भी समय नहीं दे पाते थे फिर जोती के साथ शादी दचा करके वो जो थे जब उनकी पहली पतनी सुसाइट कर ली तो उसके बाद पव करने लगा कि शायद पवन सिंग जो है वो अक्षरा सिंग से शादी कर लेंगे लेकिन जोती सिंग से शादी करके पवन ने सब को सर्प्राइस कर दिया अब खबरे आ रही है कि पवन की जिंदगी में एक और नए प्यार की इंट्री हो चुकी है यही वज़ा है कि बवन सिंग जो है वो अपनी दूसरी पतनी जोती से तलाग चाहते हैं यानि कि लव लाइफ में एक और इंट्री और यह तीसरी इंट्री है तो पवन जो है आला की कोट में आज फिर उन दोनों की पेशी होनी थी तलाग को लेकर के पवन सिंग और जोती सिंग को लेकिन दोनों ही नहीं पहुंचे पवन सिंग शूचिंग में व्यस्त होने की कारण नहीं पहुंचे और जोती सिंग जो है उनकी तब्यत ठीक नही ने मुआफजा देने की मांग की हैं वहीं पवन सिंग जो हैं वो तलाग पर लगतार अड़ेवे हैं अब देखना ये होगा कि अगली सुनवाई कब होती है और क्या कोट दोनों के तलाग के सुनवाई पूरी करती है फिलाल इसकुपर में तना है और आमे को दीजे जासत नम झाल करते हैं तना हैं